एभी मुके सब तूर्तों लड़ने में रखा क्या है कहना है हो गए सब नालायक और निजी स्वार्थ में है अंधे हो गए सब नालायक और निजी स्वार्थ में है अंधे इसी लिए तो खूल वैठे हैं राजनीति के अब धंदे राजनीति को मैंने धंदा इसलिए कहा है साथिओ क्योंकि एग पार्टिया नहीं है हजारों संगठन लागों संगठन है और लोगों ने हजारों पार्टियां बना रखी है तो बाबा साहिब के मुनुमेंट को कवजूर करने का काम ये लोग कर रहे हैं तो कहिना है हो गए सब नालायक और निजी स्वार्थ में हैं अंधे इसी लिए तो खोल बैटे हैं राज नीति के अब घंदे होश में आ जाओ गदारो क्यों समाज को बेचते हो चाहते हो गर भला समाज का अलग अलग हैं क्यों जंडे अलग अलग हैं क्यों जंडे इसलिए कहना पड़ता है क्या ऐ भी मुके सपू तो लड़ने मैं रखा क्या है साथियों कहना है क्या क्या थे खेंओं में बट्थे लोग क्या खाक समांग जोडएंगे ये भी पाटि फणाव लगा देते क्वा कांग forskत जोड़ेंगे स्वार्थी अंध्य लोग वह उप्ट मनवल ही तोड़ेंगे बक्त पुकारे अपना अपना राग अलापना छोड़ो एव मेरे बाबा के बच्चों समय रहते एक जगह पर आजाओ एक अंत्र हो जाओ नहीं तो बुर समय दूर नहीं कि जहां से बाबा साम ने आपको यहां तरह पहुंचा दिया बाबा जहां से खड़ा कि है क्या है अगे है मिलकर जोड़ो देखना शं मोंदर भी रास्त होड़ेंगे शंबर वी रास्त चोड़ेंगे इसली कहना परता है क्या एभीम के सपूतो लड़ने में रखा क्या है क्यों मेरे भीम के सपनों का मेरे बाबा के सपनों का अंजाम हुआ क्या है मेरे भीम के सपूतो लड़ने में रखा क्या है क्योंकि कहना है कि बाबा सहाब के सपनों का अंजाम हुआ क्या है साथियों क्योंकि वो अंजाम बहुत बुरा हो गया बाबा सहाब हमको कहां पहुचाना चाहते थे और हम कहां पहुच के रह गए है मेरे भीम के सपनों का अंजाम हुआ क्या है ऐ भीम के सपनों तो लड़ने मेरा क्या है पहला बन पे कवाली का कहना पड़ता है साथ क्या है आज की सचाई मन में ये तुम बसा लो है आज की सचाई मन में ये तुम बसा लो कहना पड़ता है क्या है आज की सचाई मन में ये तुम बसा लो क्या आप मानो या ना मानो लेकिन ये सचाई है है आज की सचाई मन में ये तुम बसा लो क्या भास तुमें गुंडराजय का आगाज हो गया है कहिना पड़ता है क्या भारत में गुर्णा राहें का लुखे हो ही लेधायाज को близी इसके में देखेवज करता हो ने कि ड़न year कि लिए्षयदी मना रे हैं लेकिन साथियो वाबा साहब की जयंती मिन प्रफ व्होगा जब और साहा हुआ की बाभा साहिव की बात उंप भी मिशन में अदा करता हूं, गर्दिश में मिशन, आगाह करता हूं, गर्दिश को आगाह करता हूं, मैं आपका आभान करता हूँ स्वाभिमान के बास्ते आपका आभान करता हूँ कहना है कि चलना है रहे भी हमें दरख्वास्त करता हूँ गर्दिश में है भी मिशन आगाः करता हूँ बाबा के वेटो गर पड़े जलूरत तो हत्यार खाले रहा स्वाववान के बास्ते तुम्हारा आभान करता हूं कहना कुछा है क्या कहने हैं कि लगी है्मिशन में क्रान टी की आगे से भुझने नहीं देना है बाबा के अधूरे सपनों को अंजाम देना है कहना है लगी है मिशन में क्रांटी की आग इसे भुझने नहीं देना है बाबा के अधूरे सपनों को अंजाम देना है करता है जहरी गुजारिश लोटाओ अपने घर जो बाबा सहाब के मिशन से भुट गए है जो लोग बावा साहब के बहुजर बच्चे जो ये समझ के दूर हो गए है कि जो कुछ किया है हमने उपनी मेहनज से किया है बावा साहब ने किया गया है तो बुजना मेरी इस बात को गौर्ष सुन ले तो मुझे दुखियों के लिखना पड़ता है कहना है साथियों लगी है मिशन में किरांती की आग इसे भुझने नहीं देना है बाबा के अधूरे सपनों को अंजाब देना है करता है जहरी गुजारिश लोटाव अपने घर बरना सोच नहीं पाओगे आने वाली पीडी को जवाब क्या देना है कहिना पड़ता है क्या खत्रे में आ गया है समधान गरंथ यारो तो हमको क्या करना है घर से निकल के क्रांटी का वक्त आ गया है ऐ भी मुके सपूतों लड़ने में रखा क्या है ऐ भी मुके सपूतों लड़ने में रखा क्या है ऐ भी मुके सपूतों लड़ने में रखा क्या है कहना है साथियो गुजारशन मेरी आपसे अपील है अभी नहीं समझे तो कहना है अभी नहीं समझे तो अंजाम बुरा होगा साथियो कहना पड़ता है क्या जगड रहे हैं हम आपस में दुश्मन चले लच पी ओर जगड रहे हैं हम आपस में हम कहां जगड रहे हैं हमारे कुछ तो क्या बताएं साथियो जो बाबा साहाब के बच्चे जो 85% इस देश में है वो आपस में लगे हुए हैं कि हग में 6,743 जातियों में जो बहुजन समाज बटा हुआ है वो आपस में क्या समझता है कि मेरा एक भाई पिट रहा है तो दूसरा चुप रहता है बहुत जल्द ही असर देखेगा जुल्मी जो बटाएं जो बटाएं पूरा भोजन समाज बटाएं लेकिन साथियों हम जागने का काम नहीं कर रहे हैं अगर हम समय रहते नहीं समझे तो बहुत मुश्किल की घड़ी बहुत जल्द हमारे बीच आजए जुल्मी राज का बहुत जल्द ही असर देखेगा जुल्मी राज का चारो ओर इसले साथिन नाख़ालगी लेखते हैं कभी तुजगों कभी तुजगों लडाते में ये वही लोग हैं जो मेरी बस्पी जलाते हैं आउकात नहीं हैं हमसे सीधे लड़ने की आउकात नहीं है हमसे सीधे लड़ने की इसलिए साथ यो ये नामर्द हमारा इतिहास जलाते है हमारा इतिहास जलाते है कहना पड़ता है क्या कभी तुझे को कभी मुझे को लड़ाते है ये वही लोग है जो मेरी बश्ती जलाते हैं ओकात नहीं हैं हमसे सीधिल लडने की इसी लिए ये नामर्द हमारा इतिहास जलाते हैं हमारा इतिहास जलाते हैं तो कहिना पड़ता है क्या अब भी नहीं समझें तो अंजाम बुरा होगा क्या अंजाम क्या बुरा होगा तेरी आनवान शान पे आज इतने अच्छे अच्छे कफड़े अच्छे गाडियां अच्छे अच्छे घरव में हो रहे गए हैं उस शान को गिरहन सा लगनी लगा है साथियो छोटा सा अधान तुमें बता दूं कि दो महिने में मेरी आईडी तीन बार ब्लॉब हो चुकी हैं जिसके मैं पोस्ट नहीं कर पा रहा हूं इसको मैं क्या समझों अभी कल से पूरे एक महिने के लिए तीन देने पहले हुई थी और एक महिने पहले हुई थी इसलिए अंदाज लगा लिजिए अभी नहीं समझे तो अंजाम बुरा होगा तेरी आन बांद शान पे अभी नहीं समझे तो अंजाम बुरा होगा क्यों तेरी आन बांद शान पे अरे आप लोग जो मुझ रहता हो उस से लोगों के पीट में धर्द होता है इसलिए क्या तेरी आन बांद शान पे तेरी आन बांद शान पे क्या अभू पीरतन रहा है एभी मुझे सब्वू तो लड़ने में रखा क्या है अभी मुझे सब्वू तो लड़ने में रखा क्या है एभी मुद्के सबूतों लड़ने में रखा क्या है एभी मुद्के सबूतों लड़ने में रखा क्या है और साथियों इस कवाली का आखरी वर कहना पड़ता है क्या पूछोगे जोहरी से कह देगा यही फिर से क्या पूछोगे जोहरी से कह देगा यही फिर से अगर बात अच्छी लगे अगर बात अच्छी लगे और सच्ची लगे तो आपका एक शेर चाहूँगा कहना है क्या पिच्यासी के मिलने का अरे इतना समय निकल गया आप उसकी मदवेद में सारे मदवेद छोड़के और बाबा सहाब की वच्चों पच्चासी परसेंट बहुजरो एक साथ आजाओ और बाबा सहाब को समझ लो तो आपकी आपका जीवन इस देश में सुरक्षित हो जाएगा तो क्या पिच्चासी के मिलने का पिच्चासी के मिलने का अब बड़ आ आ गया है पिच्चासी के मिलने का अब बड़ आ गया है ऐभीव के सा तू तो लड़ने में रखा जा है आजा है अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंड़ी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूलें ताकि सबी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले